नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
भारत रत्न पूर्व राष्ट्रपति Pranab Mukherjee का सोमवार को निधन हो गया। उन्होंने चौरासी साल की उम्र में अंतिम सांस ली। पिछले कई दिनों से उनकी सेहत में लगातार गिरावट देखी जा रही थी। आर्मी अस्पताल के मुताबिक वो फेफड़े में इन्फेक्शन की वजह से सेप्टिक शॉक में थे। इसके पहले Pranab Mukherjee के कोमा में होने की बात भी सामने आई थी। डॉक्टरों की एक टीम उनकी गहन निगरानी कर रही थी। टीम की लाख कोशिश के बावजूद उन्हें नहीं बचाया जा सका। बता दें कि भारत सरकार ने पूर्व राष्ट्रपति Pranab Mukherjee के निधन पर पूरे भारत में 31 अगस्त से 6 सितंबर तक सात दिवसीय राजकीय शोक की घोषणा की है। झारखंड में पिछले दो दिनों से मानसून कमजोर पड़ा है। पिछले 24 घंटे में कुछ राज्यों में ही हल्की बारिश रिकॉर्ड की गई है। मौसम विभाग के अनुसार एक कम दबाव का चक्रवाती क्षेत्र दक्षिणी पश्चिमी की तरफ बढ़ रहा है, जिससे 1 सितंबर को राज्य में बारिश होने की संभावना है। बता दें कि पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा, सरायकेला, खरसावां, देवघर, धनबाद, दुमका, गिरिडीह, गोड्डा में बारिश के साथ वज्रपात की संभावना है। पच्चीस फीसदी अभिभावक चाहते हैं स्कूल खुले। राज्य में हाई और प्लस टू स्कूल खोलने के लिए अभिभावकों ने सरकार के निर्णय के साथ चलने का सुझाव दिया है। करीब 25 से 30 फीसदी अभिभावक ही स्कूल खोलने के पक्ष में है, जबकि बाकी वैक्सीन आने के बाद और सरकार के निर्णय के अनुसार ही स्कूल खुलवाना चाहते हैं। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने नौवीं से बारहवीं में पढ़ने वाले छात्र छात्राओं के अभिभावकों से इकतीस अगस्त तक सुझाव मांगा था। झारखंड में बत्तीस सौ अठारह नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो पूर्वी सिंहभूम से 630, रांची से दो सौ बानवे, कोडरमा दो सौ पैंतालीस, सरायकेला दो सौ सत्ताईस, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ दस, हजारीबाग एक सौ सत्तर, रामगढ़ एक सौ बासठ, धनबाद एक सौ तिरपन, गुमला एक सौ सैंतालीस, पलामू एक सौ सत्ताईस, साहेबगंज एक सौ इक्कीस, चतरा एक सौ तीन, लोहरदगा अंठानवे, लातेहार छियानवे, गिरिडीह सतहत्तर, सिमडेगा उनहत्तर, गढ़वा संतावन, पाकुड़ चौवन, जामताड़ा उनचास, गोड्डा सैंतालीस, देवघर तैंतालीस, दुमका उनतीस, खूंटी सात, बोकारो पाँच मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या इकतालीस हज़ार छः सौ छप्पन है, जबकि सत्ताईस हज़ार एक सौ तैंतालीस लोग स्वस्थ हुए और चार सौ सत्रह की मृत्यु हुई है। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या छत्तीस लाख सतासी हज़ार नौ सौ उनचालीस है, जबकि अट्ठाईस लाख सैंतीस हज़ार तीन सौ सतहत्तर लोग स्वस्थ हुए और पैंसठ हज़ार चार सौ पैंतीस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस अड़सठ हज़ार सात सौ छियासठ मिले हैं, जबकि चौंसठ हज़ार चार सौ पैंतीस लोग स्वस्थ हुए। सोमवार को सात की मौत हुई है, जो पूर्वी सिंहभूम से छः और धनबाद से एक सम्मिलित था। सोमवार को छः सौ पंचानवे स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस रांची इकतीस सौ उनचास, पूर्वी सिंहभूम छब्बीस सौ साठ, रामगढ़ आठ सौ तेईस, हजारीबाग छः सौ चौरासी, कोडरमा छः सौ उनचास, धनबाद पाँच सौ पचहत्तर, बोकारो पाँच सौ चौवन, सरायकेला चार सौ सतहत्तर, गिरिडीह चार सौ छियालीस, साहिबगंज चार सौ इक्कीस, पश्चिमी सिंहभूम चार सौ इक्कीस, लातेहार तीन सौ अठहत्तर, चतरा तीन सौ बहत्तर, दुमका तीन सौ इकहत्तर, गढ़वा तीन सौ सत्तर, गुमला तीन सौ छियालीस, पलामू तीन सौ छः, सिमडेगा दो सौ पैंतालीस, लोहरदगा दो सौ दो, देवघर एक सौ पैंतीस, खूंटी एक सौ पचासी, जामताड़ा एक सौ पचहत्तर, पाकुड़ एक सौ चौबीस, गोड्डा एक सौ एक मरीज फिलहाल एक्टिव हैं।
राज्य में एक लाख चौवन हजार छः सौ सड़सठ सैंपल की जांच में बत्तीस सौ अठारह मरीज मिले। राज्य में सोमवार को रिकॉर्ड एक लाख चौवन हजार छः सौ सड़सठ सैंपल की जांच हुई, जिसमें बत्तीस सौ अठारह मरीज मिले। बता दें कि पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, साहेबगंज, सरायकेला, हजारीबाग व गुमला समेत कई जिलों में मरीजों के मिलने का भी रिकॉर्ड रहा है। सोमवार को मिले बत्तीस सौ अठारह मरीजों के साथ ही राज्य में अब तक कुल मरीजों की संख्या इकतालीस हजार छः सौ छप्पन पहुँच गई है। 500 बेड के एमजीएम कॉलेज के नए भवन के लिए कार्यवाही शुरू। मुख्यमंत्री ने उपायुक्त पूर्वी सिंहभूम को एमजीएम में डिमना रोड निवासी संजय सिंह की इलाज के दौरान हुई मौत मामले की जांच कर कार्रवाई करने का निर्देश दिया। मुख्यमंत्री के आदेश के बाद उपायुक्त पूर्वी सिंहभूम ने जानकारी दी है कि मामले को संज्ञान में ले लिया गया है। पूरे मामले की जांच की जा रही है। साथ ही सुधार की दिशा में आदेशानुसार एमजीएम कॉलेज के 500 बेड के नए भवन के लिए भी कार्यवाही शुरू कर दी गई है, ताकि लोगों को भविष्य में उच्च गुणवत्ता के सरकारी इलाज की सुविधा प्राप्त हो सके। झारखंड में आठ केंद्रों पर आज से होगी जेईई मेन की परीक्षा। संक्रमण के बीच जेईई मेंस की परीक्षा मंगलवार से शुरू होगी। राज्य के तेईस हजार बच्चों के लिए पाँच शहरों में आठ परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। छह दिनों तक चलने वाली इस परीक्षा के लिए रांची, धनबाद और जमशेदपुर में दो दो, जबकि हजारीबाग और बोकारो में एक परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। आपको बता दें कि परीक्षा केंद्र पर सारी तैयारियां पूरी कर ली गई है। प्रवेश और निकास में सोशल डिस्टेंसिंग का सख्ती से पालन के साथ परीक्षा केंद्रों पर छात्रों को मास्क, ग्लव्स और सैनिटाइजर दिए जाएंगे। केंद्र पर कंप्यूटर की संख्या बढ़ाने के साथ ही केंद्र पर एक आइसोलेशन रूम भी बनाया गया है। झारखंड में सात दिनों का राजकीय शोक। पूर्व राष्ट्रपति Pranab Mukherjee के निधन पर सरकार ने उनके सम्मान में सात दिनों का राजकीय शोक मनाने का निर्णय लिया है। सोमवार से 6 सितंबर तक राज्य के सभी भवनों जहां राष्ट्रीय ध्वज फहराए जाते हैं, वहां राष्ट्रीय ध्वज आधे झुके रहेंगे। इस दौरान किसी भी प्रकार के राजकीय समारोह का आयोजन नहीं किया जाएगा। सरकार के इस निर्णय के संबंध में मंत्रिमंडल, सचिवालय एवं निगरानी विभाग की ओर से सभी प्रमंडलीय आयुक्तों, उपायुक्तों, एसएसपी और एसपी को जानकारी दे दी गई है। धनबाद से फिरोजपुर के बीच चलने वाली गंगा सतलज एक्सप्रेस जल्द पटरी पर लौटेगी। कुछ नई स्पेशल ट्रेनों को पटरी पर लाने की जोर शोर से तैयारी चल रही है। पूर्व मध्य रेलवे ने जोन की 10 ट्रेनों की सूची रेलवे बोर्ड को भेजी है। इसमें गंगा सतलज लुधियाना एक्सप्रेस भी सम्मिलित है। बता दें कि 10 ट्रेनों में दानापुर उधना एक्सप्रेस, जयनगर नई दिल्ली एक्सप्रेस, इस्लामपुर नई Delhi express, Pataliputra Chandigarh express, Rajendra Nagar Jammu Tawi express, Muzaffarpur Surat express, Muzaffarpur Valsad express, Rajendra Nagar Indore express, Gaya New Delhi Mahabodhi express सम्मिलित हैं।
आज पाँच बजे पहली बस रांची के लिए रवाना, टाटा से रांची का किराया पाँच सौ। कोरोना वायरस संक्रमण खतरे के बीच पूरी सावधानी बरतते हुए पाँच माह बाद सड़कों पर मंगलवार की सुबह पाँच बजे से बसों का परिचालन शुरू हो जाएगा। पहली बस रांची के लिए सुबह पाँच बजे प्रस्थान करेगी। वहीं टिकट काउंटर सुबह साढ़े चार बजे खोल दिए गए। मानगो बस स्टेशन से करीब 350 बसें तैयार की जा चुकी है। बता दें कि मंगलवार को यात्रियों की संख्या अधिक रही तो सभी बसों का परिचालन होगा। आपको बता दें कि टाटा से रांची के लिए एसी बस का किराया पहले अढ़ाई सौ रुपये था, लेकिन अब एक यात्रियों को रांची के लिए पाँच सौ रुपये देना होगा। रांची में आज चलेगा जांच अभियान, 20 सेंटर पर 30 टीमें तैयार। वैश्विक महामारी कोरोना वायरस के नियंत्रण एवं इससे बचाव के प्रयास रांची जिला में लगातार जारी है। कोरोना के संक्रमण की चेन को तोड़ने के लिए जिला में मंगलवार को 20 जगहों पर 30 टीमें कोरोना की जांच के लिए लोगों के सैंपल लिए जाएंगे। रांची के उप विकास आयुक्त अन्यन मित्तल की देखरेख में मंगलवार को जिला में 20 जगहों पर विशेष जांच अभियान चलाया जाएगा। प्रणब मुखर्जी का पूरा जीवन राष्ट्र की सेवा को समर्पित रहा, hemant Soren. मुख्यमंत्री hemant Soren ने भारत रत्न पूर्व राष्ट्रपति Pranab Mukherjee के निधन से गहरा दुख व्यक्त किया है। मुख्यमंत्री ने कहा, यह संपूर्ण राष्ट्र के लिए अपूरणीय क्षति है। उनका पूरा जीवन राष्ट्र की सेवा को समर्पित था। भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। दुख की इस घड़ी में मेरी संवेदनाएं उनके परिजनों के प्रति है। विद्यार्थियों का तनाव दूर करेंगे शिक्षक अभिभावक। राज्य के सरकारी स्कूलों के बच्चों का तनाव शिक्षक और अभिभावक मिलकर दूर करेंगे। इसके लिए शिक्षा विभाग गाइडलाइन तैयारी कर रहा है। इसमें बच्चों के साथ व्यवहार कैसे करना है, उनसे बातचीत, पढ़ाई और खेलकूद में कैसे सामंजस्य स्थापित करना है, इसकी जानकारी दी जाएगी। सरकार शिक्षकों तक और शिक्षक अभिभावकों तक इसे पहुंचाएंगे। कोरोना महामारी के वजह से पिछले साढ़े चार महीना से स्कूल बंद है। नेता प्रतिपक्ष पर हो रही कार्रवाई की जानकारी मांगी बाबूलाल मरांडी। भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो को पत्र लिखकर नेता प्रतिपक्ष की मान्यता मामले में अब तक हुई कार्रवाई से संबंधित दस्तावेज उपलब्ध कराने का आग्रह किया है। मरांडी ने स्पीकर से उन्हें भाजपा विधायक दल का नेता घोषित करने संबंधित आवेदन पर अब तक हुई कार्रवाई की जानकारी के लिए अनुरोध किया है। झारखंड में वाहनों की बिक्री बढ़ी। लॉकडाउन में वाहनों के परिचालन की छूट मिलने के बाद ऑटो सेक्टर की स्थिति काफ़ी सुधरी है। कोरोना संक्रमण से बचाव और पब्लिक ट्रांसपोर्ट का परिचालन नहीं होने से दोपहिया और चार पहिया वाहनों की बिक्री काफ़ी बढ़ गई है। बता दें कि सिर्फ जुलाई में झारखंड में चालीस हज़ार एक सौ बहत्तर वाहनों की बिक्री हुई। इसमें अकेले रांची में आठ हज़ार पाँच सौ अंठानवे वाहन बिके। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने अस्पताल को लेकर दिया बड़ा बयान। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने कहा कि इस कोरोना काल में कई अस्पताल अपनी जिम्मेदारी का निर्वाह सही प्रकार से नहीं कर रहे हैं। सरकार और प्रशासन को ऐसे अस्पताल के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए। भुइयांडीह के छाया नगर निवासी मनोज कुमार सिंह के परिजनों को ढांढस बढ़ाने पूर्व मुख्यमंत्री उनके आवास पहुंचे। इस दौरान उन्होंने हर संभव मदद का आश्वासन दिया।
छात्रों को स्थानीय स्तर पर ई कंटेंट देने के लिए पंद्रह शिक्षकों का चयन। कोल्हान के सरकारी स्कूलों के नौवीं से बारहवीं तक के छात्रों के लिए शिक्षक कंटेंट तैयार करेंगे। इस कंटेंट को तीन जिलों के छात्रों को उपलब्ध कराया जाएगा। इस कंटेंट को तैयार करने के लिए पंद्रह पंद्रह शिक्षकों का ग्रुप बनाया गया है। यह शिक्षक प्रतिदिन दो टॉपिक पर स्टूडियो के माध्यम से वीडियो बनाएँगे। हेमंत सरकार पर लालू यादव की मदद का आरोप, कोर्ट में जनहित याचिका दायर। चारा घोटाला मामला में सजायाफ्ता Lalu Prasad Yadav को रिम्स निदेशक के बंगले में रखने के खिलाफ जनहित याचिका हाई कोर्ट में दाखिल की गई है। प्रार्थी मनीष कुमार ने अपनी याचिका में कहा है कि एक सजायाफ्ता को निदेशक के बंगले में नहीं रखा जा सकता, यह जेल मैनुअल का उल्लंघन है। आरोप लगाया गया है कि हेमंत सरकार में राजद के सम्मिलित होने की वजह से सरकार भी लालू प्रसाद को सुविधा देने में मदद कर रही है। रांची मेन रोड में अतिक्रमण हटाओ अभियान। रांची नगर निगम ने शहर के मेन रोड पर अतिक्रमण हटाओ अभियान शुरू कर दिया है। इस अभियान के तहत कचहरी से रेलवे ओवरब्रिज तक अतिक्रमण हटाया जाना है। नगर निगम के अधिकारियों ने कचहरी रोड से ओवरब्रिज की तरफ़ जाने वाली सड़क पर बनाए साइड में दुकानों के बाहर सड़क तक रखे गए सामान जब्त किए। सामान जब्त कर उन्हें गाड़ियों में लाद कर नगर निगम पहुँचाया जा रहा है। प्रवासी मजदूरों को रोज़गार उपलब्ध कराए पाकुड़ सांसद। संक्रमण को रोकने के लिए लगे लॉकडाउन के दौरान अन्य राज्यों से पाकुड़ लौटे प्रवासी मजदूरों को रोज़गार उपलब्ध कराएँ। सभी प्रखंड विकास पदाधिकारियों को निर्देश दे कि ग्राम सभा के माध्यम से जो योजनाएँ ली गई है, उसे अविलंब शुरू करें। ज़्यादा से ज़्यादा प्रवासी मजदूरों को काम से जोड़े। यह बातें राजमहल सांसद विजय हांसदा ने कही। रजरप्पा मंदिर खोलने की मांग। झारखंड के एकलौते सिद्धपीठ मां छिन्नमस्तिका के दरबार को आम श्रद्धालुओं के लिए खोलने की मांग आजसू ने की है। इस संबंध में सोमवार को पार्टी के नगर सचिव नीरज मंडल और समाज सेवी रानी प्रियंका ने डीसी संदीप सिंह को एक ज्ञापन सौंपा है। एसडीओ ने बस संचालकों के साथ बैठक की। रांची जिला में बस सेवा की शुरुआत को लेकर सोमवार को एसडीओ सदर लोकेश मिश्रा ने बस संचालकों के साथ बैठक की। रांची समाहरणालय स्थित उपायुक्त सभागार में आयोजित बैठक में जिला परिवहन पदाधिकारी प्रवीण कुमार प्रकाश के साथ कई बस संचालक उपस्थित थे। बैठक में सभी को परिवहन विभाग द्वारा जारी गाइडलाइन के अनुसार बसों का संचालन सुनिश्चित करने का निर्देश दिया गया। किसान भाई यूरिया का दो प्रतिशत घोल बनाकर धान की फ़सल में छिड़काव करें। कृषि विज्ञान केंद्र। धान की रोपनी का कार्य पूरा होने के बाद किसानों को लहलहाती फ़सल कैसे उपलब्ध हो, इस पर कृषि वैज्ञानिक लोगों को जागरूक कर रहे हैं। कृषि विज्ञान केंद्र के डॉक्टर राघव ने बताया कि धान की रोपनी का कार्य पूरा हो चुका है। सभी किसान खेत में धान की लहलहाती फ़सल देख रहे हैं।
धान की अधिक उत्पाद की चाहत में रासायनिक उर्वरक जैसे यूरिया, डीएपी एवं पोटास का प्रयोग भी बढ़ रहा है। डॉक्टर राघव ने कहा कि किसान अगर दो प्रतिशत सौ किलोग्राम पानी में दो किलो यूरिया का घोल बनाकर छिड़काव करे तो धान की फसल को पोषण भी प्राप्त होगा और यूरिया की बचत भी होगी। जिम संचालकों ने किया विरोध प्रदर्शन। राजधानी के अल्बर्ट एक्का चौक पर राज्य भर से आए जिम संचालकों ने मानव श्रृंखला बनाकर सरकार के प्रति विरोध प्रदर्शन किया। झारखंड के जिम संचालक इस बात से खफा है कि अनलॉक फोर में जहां कई तरह की सुविधाओं को खोल दिया गया, वहीं जिम खोलने की इजाज़त सरकार अब तक नहीं दे रही। जिम संचालकों की माने तो राज्य भर में 2000 से अधिक जिम छः माह से बंद है। ऐसे में उनके साथ जीवन यापन की समस्या गहराती जा रही है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं।